नमस्कार आप देखर दैनीक लाइबनी 24 मैं हूँ जिला विरोजी बिरिंदर कुमार दर्सकों बताते चले आपको हत्या का पूल जो आपके चैनल दैनीक लाइबनी 24 ने बहुत ही पर मुक्ता से कई बार चला है लगातार चला है खबर के आचर है कि आज हत्या पूल में पिछले एक सब्ता से काम जारी है एक मैना के भीतर भीतर पूल की मरम्मत दोनों तरफ से हो जाना है जैसा कि यहां के सुपरवाइजर ने बताया कि 25 से 30 दिनों में पूल का दोनों भाग जो छती गिरफ्था जहां गाडर खराब था तोटल गाडरों को बदल दी आजाएगा अब पूल को इतना मजबूत बना दिया जाएगा कि अगले पांच सालों तक भुल घिलेगा नहीं तर्चो को सब सबसे दुखत बात ये कहां जा सकता है कि जब तक मीडिया नहीं जगाती है सासन के पर सासन लोग जगते नहीं है एक मात्र सबसे बड़ा पुल ही सोनों होके भी जाता तुहां बड़ी गारियों का जाना निशेद है लेकिन हतिया पुल जो अपनी किस्मत रो रहा था आज हतिया पुल क्या आशू पोचने वाले लोग आ गहें और यह आपकी आपके चैनल का ही असर है सरकार के अधिकारियों के नींद खुले और हतिया का पुल मरमत हो रहा है एक मैना के भीतर भीतर यह पुल चालू हो जाएगा हम चंता के लिए एक हमारी ग्राउंड रिकॉर्ट के को यह पुल पर काम चला विए शूपर वाई ज्रेसे ऍटू खुमार एक मेना कांदर यह भ्ल पुल shr शुट जाएक काइन दर फुल पूरा हो जाईगा चाओर काहोना है और है हमें एक मैंदर यह ठीजज़ दिनLv गाड़ी फिर चलने लाइक हो जाएगा पर, इसका रहे गाद रहेगा ना हुआ है आम जंतों को रहात मिलेगी बहुत रहात मिलेगी इसलिए के बहुत सारी समस्या बना हुआ था आज यह समस्या करनिदान हो रहा था बहुत खुषी की बात है कि आज पुल का काम चल रहा है कहीं हमने बहुत परमुकता से खबर को चलाई थी जो चलने से सरकार में या अधिकारी में अशर आया है और बहुत बढ़ियां से काम हो रहा है क्योंकि सर जारखंड जाने वाली एक मातर सड़क है यह है जरूरी सड़क है थैंक्यों सर पुल का जो खबर हम लोगों नहीं चला है था उसका से रहे काज काम जा रही है जी जी बोलिये क्या नहीं हम आपका